नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। SSC MTS 2021 का notification ऑलरेडी आउट हो चुका है। मैं थोड़ा बिजी था, इस वजह से वीडियो नहीं बना पाया, लेकिन आप लोगों ने डिमांड करी डिटेल्ड वीडियो की, तो इस वीडियो में हम SSC MTS 2021 form से रिलेटेड हर चीज़ की बात करेंगे, क्योंकि इस बार आपके लिए 3603 हवलदार की भी पोस्ट आ गई है। जो लोगों को लगता था कि एमटीएस बहुत छोटी पोस्ट होती है, मल्टीटास्किंग स्टाफ होता है, तो एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, आप लोग फॉर्म भरें ना भरें उससे पहले ये चीज़ जान लेना कि बेरोजगारी चरम पे है। दूसरी चीज़, एमटीएस में भी कैरियर ग्रोथ अच्छा है। और तीसरी चीज़, कोई भी पोस्ट मैं देख रहा हूँ एमटीएस में, मेरे ही डिपार्टमेंट में सबको बड़ी इज्जत के साथ पेश, मतलब वो चाहे प्यून हो चाहे जो। दूसरी चीज़, कई सारे एमटीएस हैं जो एलिजिबल हैं, वो ऐसे आप Eligibility रखते हैं, आपको नॉलेज है, तो आपको क्लर्क इवन एएसओ का काम भी संभालते हुए मैंने देखा है बहुत सारे एमटीएस। तो अगर आपके अंदर क्षमता है तो आपको जैसी आपकी तार्किक क्षमता, जैसे आपका नॉलेज रहेगा, अगर आपको जानकारी है तो आपको उस हिसाब से काम दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि मल्टीटास्किंग स्टाफ है तो आपको प्यून या बर्तन धुलवाएंगे, ऐसा कुछ नहीं। उसके लिए डिफरेंट टाइप के पीपल्स रखे जाते हैं, ठीक है, डिफरेंट टाइप के एम्प्लॉयज हैं। दूसरी चीज़ ये भी है कि हवलदार की भी पोस्ट है, यानी आपको वर्दी भी मिल सकती है इस बार एमटीएस से। तो 3603 जीएसटी में आपने जीएसटी इंस्पेक्टर सुना होगा, आपने सुना होगा कस्टम, आपने सुना होगा मतलब वर्दी वाली जो 3 स्टार वाली जीएसटी इंस्पेक्टर जो सीजीएल में होती है, सुना था ना। तो इस बार उसी डिपार्टमेंट में सीजीएसटी में, जिसको सीबीआईसी यानी central board of indirect taxes भी कहते हैं, 3603 वो वैकेंसीज। और एमटीएस ने यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ जो मिनिस्ट्रियल वैकेंसी है वो अभी रिवील नहीं हुई है, वो डिपार्टमेंट जब बता देंगे कि कितनी कितनी वैकेंसी किस किस डिपार्टमेंट में, तो उसके बाद वो भी रिवील हो जाएगी। तो आप ये मानो 3603 ये जो वैकेंसीज है वो बड़ी अच्छी मुझे लगी कि ये मिनिस्ट्री आप वर्दी वाली वैकेंसी भी है। और अब इस बार एमटीएस के एग्जाम में बहुत अनोखा सा चेंज कर दिया है। आपने देखा होगा कि पहले एमटीएस के टीयर 2 एग्जाम में, पहले मैं बता दूं कि आपका जो फॉर्म है वो 22 मार्च से लेकर 30 अप्रैल तक लास्ट डेट ऑफ सबमिशन है। Age क्राइटेरिया क्या है, 1/1/2022 को आप 18 से ऊपर, मतलब 18 से ऊपर होने चाहिए, 18 से नीचे आप नहीं होने चाहिए। Age दो ग्रुप होता है, 18 से 25 और 18 से 27, उसके लिए अभी डिटेल में बात करेंगे। आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी 10th इसमें मांगते हैं, 10th पास है अगर आप तो भर सकते हैं, 18 प्लस होने चाहिए बस। 10th कब का होना चाहिए, 30/4/2022 यानी 30 अप्रैल 2022 से पहले आपके 10th का मार्कशीट होनी चाहिए। अगर आपका एग्जाम हो गया वो भी उस पर भी डिटेल में बात कर लेंगे। इस बार जो परीक्षा में मैं चेंज की बात कर रहा था वो ये चेंज हुआ है कि अभी तक टीयर 2 एग्जाम यानी जो लोग टीयर 1 क्वालिफाई करते थे उसके बाद हवलदार पोस्ट थी नहीं तो फिजिकल टेस्ट नहीं होता था। इस बार उसके लिए जो हवलदार पोस्ट है उसके लिए फिजिकल टेस्ट भी रखा गया है, लाइक साइकिलिंग, दौड़, वॉक और हाइट भी रखी गई। तो वो उस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए यानी हवलदार के लिए, बाकी पोस्ट के लिए जैसे अभी तक था वैसे।
अब उसके बाद में टीयर टू होता था, tier two qualifying in nature होता था, वो अभी भी वैसा है, लेकिन थोड़ा सा चेंज कर दिया गया गुरु की, क्योंकि हवलदार भी डाला गया ना, तो इस बार जैसे सीजीएल में, सीएचएसएल में एसए और लेटर दोनों लिखना होता था। पहले इसमें क्या था कि आपको केवल एसए या एक लेटर, चाहे आप एसए लिख दो चाहे लेटर और पचास नंबर दे। इस बार ऐसा नहीं है, आपको एसए भी लिखना है और लेटर दोनों पच्चीस पच्चीस नंबर के हो गए। आप टीयर वन क्वालिफाई होंगे अगर आप हवलदार के लिए एलिजिबल हैं, हवलदार की कट ऑफ आएगी तो उस उसके लिए आपको फिजिकल टेस्ट देना। मान लो आप फिजिकल टेस्ट फेल भी हो जाते हो तो आप बाकी पोस्ट के लिए एलिजिबल रहोगे, ठीक है। और टीयर टू फिर देने जाओगे, टीयर टू में अभी तक आपको पता होगा एक चीज लिखते हैं, ऐसे लिख के आए पास हो गए, क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, हालांकि उसकी मार्कशीट नहीं जुड़ेगी, जो आपकी सॉरी मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, जो मार्क्स होंगे वो आपके टीयर वन के नॉर्मलाइज्ड मार्क्स होंगे, बस वही मार्क्स पे आपको आ, मिलेगी नौकरी। लेकिन इस बार जो ड्रास्टिक चेंज हुआ है वो ये हुआ है कि आपको एसे और लेटर दोनों लिखना है, पच्चीस पच्चीस नंबर। अनरिजर्व के लिए चालीस मतलब बीस नंबर लाने होते चालीस परसेंट, और जो अगर आप किसी कैटेगरी से E W S, S C, S T, O B C या किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको सेवनटीन पॉइंट फाइव यानी थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाने होंगे उसमें। उसके बाद आप क्वालिफाइंग नहीं, मतलब उससे ज़्यादा ले आओ, बस समझ लो कि टीयर टू हो गया, ठीक है। तो चलो डिटेल में बात करते हैं, कैसी फोटो लगानी है, किस तरह की फोटो पे रिजेक्ट हो सकता है, कैसा सिग्नेचर सर्टिफिकेट किस तरह का होना चाहिए, कौन सा सर्टिफिकेट लगेगा, कब का बना होना चाहिए, सारी नोटिस मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि डिटेल में आप समझ लें, गलती ना करें फॉर्म में। लेकिन फिर भी ये नोटिस टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल है, टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप बिना उसको पढ़े, जहां पे आपको कोई डाउट, आप पर्टिकुलर कास्ट से बिलोंग करते हैं तो मैं वो कास्ट के बारे में डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैं बस एक बार दिखा दूंगा, आप जाके वो देख लेना, उसी फॉर्मेट में सब कुछ होना चाहिए, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। चैनल पे ऑलरेडी बहुत सारी क्लासेस, बारह सौ प्लस क्लासेस पड़ी हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना जो लोग एमटीएस का एग्जाम भरने वाले, और सारे लोग मैं कहूँगा भरो, क्योंकि आपके पास जब भी मौका है ना, आप एसएससी की तैयारी करो तो एमटीएस छोटी पोस्ट नहीं है। एमटीएस समझे तो, एमटीएस बोले तो चपरासी समझे का, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो इस बार परीक्षा का लेवल भी अच्छा है और पोस्ट भी, हालांकि पे लेवल वही रहेगा अट्ठारह सौ ही, लेकिन हवलदार मतलब वर्दी वाली नौकरी मिल जाएगी। तो चलो बात करते हैं डिटेल में, ले चलता हूं आपको आपकी स्क्रीन पे। ये Official Notification है जो नोटिस आज निकाली है एसएससी ने, एसएससी का लोगो और चूँकि सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस का वो आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, इस वजह से ये नोटिस है। नोटिस में इन्होंने क्या क्या लिखा है, date for submission of online application यानी 22 तारीख से आप स्टार्ट करके 30 अप्रैल तक भर सकते हैं। ये डेट इंपॉर्टेंट है, नहीं तो बाद में कई लोग कहते हैं कि कब आया फॉर्म, तो ये ध्यान से देख लेना और जिन लोगों को एमटीएस का फॉर्म भरना है उन तक ये पहुँचा देना, ठीक है। आप ऑनलाइन एप्लीकेशन भरें चाहे ऑफलाइन, 30 तारीख तक आपको भर देना है। आप कोशिश करें कि इसी महीने में या महीने के एक बार सारी डिटेल देखने के बाद, सारी डॉक्यूमेंट बनवाने के बाद भरते हैं, ठीक है।
लास्ट डेट आप फी पेमेंट की आपको दो दिन एक्स्ट्रा दिए गए हैं, दो अप्रैल दो मई तक आप फ़ी की पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप ऑफलाइन फ़ी पे करते हैं चालान के थ्रू तो तीन, वैसे अब मैक्सिमम लोग ऑनलाइन पे करते हैं, तो बाईस तारीख से स्टार्ट होकर तीस तारीख तक आपका फॉर्म भरा जाना है। बस इस डेट को याद रखो। बाकी जो डेट दी गई है कि चालान के थ्रू आप भरते हो या आप डीडी बनवा के भरते हो, ठीक है, वो सारी चीज़ें अलग हैं। आप ये मान के चलिए कि बाईस मार्च से लेके यानी आपका फॉर्म भरा जाना स्टार्ट हो चुका है और तीस अप्रैल तक होगा। कोशिश इस वजह से इसमें करना कि आप एक बार अच्छे से जानने के बाद फॉर्म भर देना, मैं फिर से कह रहा हूँ, वरना साइट की दिक्कत होती है और वो सबके लिए होती है। तो जो लोग अभी भर देंगे वो समझदारी करेंगे, क्योंकि बाद में वो दिक्कतें आनी ही आनी है। फिर आपको जो डेट दी गई है टीयर वन की, वो दी गई है कि जुलाई में आपका टीयर वन होना है, ठीक है। अच्छी पोस्ट है इस बार हवलदार, मतलब जैसे जो लोग एम टी एस इस वजह से नहीं भरते थे कि प्यून की नौकरी है, उनके लिए है कि हवलदार की छत्तीस सौ तीन पोस्ट है। हालांकि ग्रेड पे सेम रहेगा, सैलरी भी ऑलमोस्ट सेम रहेगी, लेकिन आप इनकम टैक्स वगैरह डिपार्टमेंट में जाने का आपको मौका रहेगा, ठीक है। पेपर टू जो आपका होता है डिस्क्रिप्टिव एग्जाम, यानी कि जो क्वालिफाइंग इन नेचर होता है, आपकी जो मार्कशीट आपको पता होगा, मार्कशीट टीयर वन के नॉर्मलाइज्ड स्कोर पे बनती है, यानी जो प्री एग्जाम होगा सेम Syllabus के साथ, मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग और जीके के साथ, उसी पे मेरिट बनेगी। बाद में इस ये क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। कौन सा? Tier two exam. Tier one जो क्वालिफाई करते हैं वो टीयर टू के लिए एलिजिबल होते हैं। कुछ लोगों को डाउट रह रहा है कि हवलदार का और इनका पे लेवल क्या होता है, तो पे लेवल वन है, ठीक है। पे और सेवन्थ पे कमीशन की जो पे मैट्रिक्स है उसके आधार पे, यानी कि आपका बेसिक जो है वो ग्रेड पे जो है वो अट्ठारह सौ है, अट्ठारह सौ ग्रेड पे की नौकरी है। और एमटीएस की सैलरी जैसा कि मैंने बता रखा है कि तीस हज़ार के अराउंड होती है इन हैंड। तो आप हो सकता है जब तक ज्वाइन करें तब तक थोड़ी बढ़ के आए, लेकिन आप ये मान के चले तीस हज़ार के अराउंड सैलरी होगी, ठीक है। तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत है। यहाँ पे ये भी लिखा गया है कि हवलदार जो है वो पे लेवल वन का पे मैट्रिक्स सेवन, ये general central service group C की होगी, यानी आपकी जो सर्विस होगी वो ग्रुप सी की होगी, नॉन गेस्टेड होगी, नॉन मिनिस्ट्रियल पोस्ट होगी, जो C B I C B I T मतलब सी बी आई सी में होगी, central board of indirect taxes and custom, ठीक है। और central bureau of narcotics under department of revenue ministry of finance होगा, यानी कि जो सी बी एन है वो आपका डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंतर्गत आपको central board of bureau of narcotics में भेजा जाएगा, ठीक है। समझ आ गया। चलो वैकेंसीज जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप देख सकते हैं कि एमटीएस की वैकेंसीज अभी रिपोर्ट नहीं हुई है। हवलदार यानी सीबीआईसी और सीबीएन यानी कि सेंट्रल बोर्ड ऑफ नारकोटिक्स, इसमें और सीबीआईसी दोनों में मिला के छत्तीस सौ तीन हवलदार की वैकेंसीज है। ध्यान से देखिएगा, हवलदार जो होते हैं जैसे सेना में हवलदार होते हैं, मतलब समझ लो कांस्टेबल, उस तरह की नौकरी होगी, ठीक है। तो आप, आपको पता होगा कि टीए के नीचे कोई नहीं होता था इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में, टीए के नीचे बस एमटीएस होता था, तो टीए के नीचे आप रहोगे, टीए के नीचे आप काम करोगे। ऐसा नहीं होता कि उनके अंडर काम करोगे, उनके नीचे पे मैट्रिक्स में हो बस। लाइक हम लोग छियालीस सौ ग्रेड पे में, तो ऐसा नहीं कि बयालीस सौ ग्रेड पे अट्ठाईस सौ चौबीस सौ या अट्ठारह सौ या उन्नीस सौ ग्रेड पे कोई भी व्यक्ति वो हमारे अंडर नहीं काम करता, मतलब हमारे नीचे, बस पे मैट्रिक्स में नीचे है, ठीक है। तो आप लोग ये सोच के ना फॉर्म कि नहीं भरूंगा मैं, किसी के अंडर काम नहीं करूंगा, तो आप किसी भी पोस्ट पे जाओगे, अगर आप नौकरी में जाते हो तो किसी ना किसी के अंडर तो काम करना ही पड़ेगा, ठीक है। बाकी अच्छी रिस्पेक्टेड नौकरी होती है और एमटीएस ऐसा सोच, मतलब कुछ लोग सोचने लग जाते हैं कि चपरासी की नौकरी है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। रिजर्वेशन वाला आपको पता होगा कि रिजर्वेशन एससी को मिलेगा, ओबीसी यानी किसी भी तरह के एसटी कैटेगरी से हैं, एक्स सर्विसमैन है, ईडब्ल्यूएस से हैं, पीडब्ल्यूडी वगैरह जिस भी कैटेगरी से हैं उस हिसाब से आपको रिजर्वेशन मिल जाएगा। आप देख लेना कि एमटीएस एग्जाम में कौन कौन सी टाइप की डिसेबिलिटी, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए आप सुइटेबल हो जाएंगे सभी पोस्ट के लिए। फंक्शनल रिक्वायरमेंट एस एस टी, यहाँ पे आप अभी डिटेल में मिल जाएगा कि कौन कौन से टाइप की डिसेबिलिटी है, तो भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको। तो ये आप आपको खुद पढ़ने पे छोड़ दे रहा हूँ ताकि वीडियो बहुत लंबी ना बने, ठीक है। तो देख लेना कि आपकी डिसेबिलिटी किस टाइप की अगर है और आप एलिजिबल हैं या नहीं। सेम हवलदार पोस्ट के लिए, हवलदार पोस्ट में भी रिक्वायरमेंट क्या क्या है और बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए कौन कौन सी सूटेबल कैटेगरी है ये देख लेना। फिर यहाँ पे फुल फॉर्म दे दिया है डिसेबिलिटी का जो भी दिया है, S for sitting, S T standing, W walking, V N bending, ये अलग अलग टाइप की डिसेबिलिटी का जो वो शॉर्टकट दिया था वो है। ये सबको पता होगा कि कौन कौन सी कंट्री, आप मैक्सिमम लोग इंडिया से होंगे तो सिटीजनशिप को आपको पढ़ना नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि नेपाल भूटान वाले भी भर सकते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट डेट जो है वो है 22, पहले जो फॉर्म भरने की डेट थी 22 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट डेट है जो Age लिमिट है वो आपकी एक एक दो हज़ार बाईस से ली गई, यानी 1 जनवरी को, 1 जनवरी से आपकी Age ली गई है, 1 जनवरी से। तो आपको ये ध्यान रखना है कि 1 जनवरी से जो भी Age या कोई भी Age की बात करें तो Age 1 जनवरी को आपको 18 साल पूरा होना चाहिए। अगर आप 1 जनवरी को 18 से नीचे थे, आपका एटीन्थ बर्थडे नहीं हुआ था, तो आप मान के चलिए आप एलिजिबल नहीं है। अगर आप 18 से ज़्यादा थे और 27 साल, ध्यान से देखिएगा दो टाइप की पोस्ट होती हैं इसमें, 18 से 25 और 18 से 27। 18 से 25 के बीच में है तो भी आप एमटीएस भर सकते हैं, या आपको मैं इनडायरेक्टली कहूँ तो 18 से लेकर अगर 27 के बीच में आप हैं तो आप एमटीएस की पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ आपको ये देखना है कि यहाँ पे देखो 18 से 25 कैंडिडेट्स आप अगर दो हज़ार दो एक दो हज़ार सत्तानवे के बाद के पैदा हैं और एक एक दो हज़ार सॉरी दो एक सत्तानवे से पहले के नहीं पैदा होने चाहिए और एक एक दो हज़ार चार के बाद के नहीं होने चाहिए, तो आप 18 से 25 वाले में एलिजिबल हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ आप अट्ठारह से 27 वाले के लिए देखें, अगर 18 से 27 के लिए दो एक पंचानवे से पहले के आप नहीं होने चाहिए और एक एक दो हज़ार चार के बाद के नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो आप ये देख लेना 18 से 25 के लिए क्या Eligibility है, 18 से 27 के लिए आपको दो एक पंचानवे से पहले का नहीं होना चाहिए। लाइक किसी की date of birth, year of birth 94 है तो वो नहीं भर सकता। बोलो क्लियर है।
Age रिलैक्सेशन आपको वही एस सी एस टी के लिए 5 साल, मतलब अपने इसमें जोड़ लेना, अगर आप 5 साल पहले के भी हैं तो चलेगा। ओबीसी 3 साल, पीडब्ल्यूडी 10 साल, पीडब्ल्यूडी ओबीसी, पीडब्ल्यूडी अगर आप हैं, आप जनरल से हैं तो 10 साल। अब आप मान लो ओबीसी से हैं तो 3 साल अपनी कैटेगरी वाला और 10 साल डिसेबिलिटी, वो 3 साल डिसेबिलिटी वाला, ऐसे सॉरी 10 साल डिसेबिलिटी वाला, 3 साल ओबीसी वाला। ऐसे अगर आप एसटी कैटेगरी से हैं तो 10 साल आपका वो हो जाएगा पीडब्ल्यूडी यानी डिसेबिलिटी वाला और 5 साल कैटेगरी वाला, इसी प्रकार से होता है, ठीक है। दूसरा डेट ऑफ बर्थ वही भरना जो आपके मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट में है, यानी टेंथ ट्वेल्थ के जो एग्जाम मार्कशीट में, बेसिकली टेंथ के मार्कशीट में जो भी है वही भरना, और देख के भरना, स्पेलिंग की गलती ये सब ना हो, ठीक है, क्योंकि आप बहुत बार गलतियां कर देते हो तो ये गलती नहीं होनी चाहिए। देखो जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसमें बस इतना सा लिखा गया है एजुकेशन, जैसे 1/1/2022 को आपकी Age पूरी होनी चाहिए, यानी Age के लिए क्राइटेरिया 1/1/2022 थी, वैसे यहाँ पे अगर आप देखें तो आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसके लिए क्राइटेरिया 30 अप्रैल तक की होनी चाहिए। यानी अगर आप 30 अप्रैल तक, 30 अप्रैल 2022 तक टेंथ पास हो जाते हैं, 30 अप्रैल 2022 तक आपकी मार्कशीट, मान लो आपका एग्जाम हो भी गया और आपका 30 अप्रैल तक आपको लगता है रिजल्ट आ जाएगा, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। यानी आ, आपने टेंथ का एग्जाम दिया है और आपका 30 अप्रैल तक रिजल्ट आ जाएगा, 30 अप्रैल से पहले, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है, 30 अप्रैल से पहले का आपका क्या होना चाहिए, मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन, यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन केवल टेंथ है, केवल टेंथ पे आप नौकरी ले सकते हैं। तो ये एमटीएस जो है वो केवल टेंथ बेसिस पे आपको 30 अप्रैल से पहले टेंथ आपका होना चाहिए। तो ये आप ये डेट भी लिख लेना कि आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो 30 अप्रैल से पहले की होनी चाहिए। That's all. आपको अप्लाई करने के लिए एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, S S C dot N I C dot in, या आप एसएससी सर्च कर लेंगे तो एसएससी की वेबसाइट मिल जाएगी। आप वैसे सर्च करिएगा H T T P S dot slash slash, ठीक है, S S C dot N I C dot in, बस इस पर आपको मिल जाएगा। देखो फोटो के लिए यहाँ पे सीधे सीधे लिखा है, फोटो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसके बेसिस पे रिजेक्शन हो जाता है, फोटो में क्या लिखा गया है, the in the online application form candidates are required to upload, कौन सी फोटो, जो जेपीईजी फॉर्मेट में हो, आपकी फोटो की साइज 20 के बी से 50 के बी, और फोटो 3 महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए, यानी कि नोटिस एग्जाम जब अब आए आ गया है इससे 3 महीने, यानी आप मान लो कि जनवरी से पहले की आपकी फ़ोटो नहीं होनी चाहिए, यानी आप ये नहीं हो 3 साल पहले की लगा दे रहे हो, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिए, कुछ लोग कहते हैं पुरानी लगा दे, कौन सा उनको पता चल रहा है, क्यों लगा रहे हो जब उन्होंने कहा है 10 रुपये की फ़ोटो नहीं बनवा पा रहे। तो आपकी जो फोटो होनी चाहिए वो 3 महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए, दूसरा 20 के बी से 50 के बी के अंडर की होनी चाहिए, और तीसरा जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए। फोटोग्राफ आपका जो साइज होगा वो साढ़े तीन बाई साढ़े चार का होगा, यानी three point five by four point five centimetre का होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक चीज़ और मेंशन कर दिया है, photograph should be without cap, यानी टोपी लगा के नहीं, टोपाबाज बन के ना भर देना फॉर्म, नहीं तो रिजेक्ट हो जाएगा। चश्मे नहीं लगाने हैं, स्पेक्टेकल्स नहीं लगाने, और frontal view of the face should be clearly visible, ये नहीं कि तिरछा आड़ा टेढ़ा मुंह लगा दे रहे हो फिर कह रहे हो रिजेक्ट हो जाए, तो रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो without cap, without spectacles and clearly visible होना चाहिए तुम्हारा फ्रंट, ठीक है। लास्ट डेट फिर से ऑनलाइन सबमिशन के लिए 30/4/2022 दिया गया।
और दूसरी चीज़ यहाँ पे देखो पॉइंट नंबर दस तीन, दस पैरा नंबर दस और उसके पॉइंट नंबर तीन में लिखा गया है कि if proper photograph is not uploaded by candidate his candidature will be cancelled. ठीक है, आपको स्पेसिमेन यानी कि जो डिटेल है, कैसी फोटो नहीं लगानी कैसी लगानी, वो आपको एनेक्सर फाइव में दिया भी गया है, मतलब जो अभी पीछे दिखा दूंगा आपको। दूसरी चीज़ यहाँ पे फिर से लिख दिया गया प्रॉपर फोटोग्राफ नहीं अपने आपने अपलोड किया तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल, बात खत्म। एसएससी ने बोल रखा है कि आपको much before the closing date form भर देना, जो मैंने बताया कि आप लास्ट डेट का वेट नहीं करेंगे, अब आपके ऊपर है, आप लास्ट डेट का करोगे वो आपकी प्रॉब्लम। एप्लीकेशन फ़ी जो आपकी है वो सौ रुपये लगने वाली है। और दूसरी चीज़ S C, S T, P W D, ex serviceman, इन लोगों के लिए कोई फीस नहीं लगेगी। तो अगर आपसे फीस मांग रहा है तो भैया सौ रुपये दे देना। और आपको अगर लड़की हैं आप तो लड़की की भी फीस नहीं लगेगी, यानी आप लड़की हैं या किसी category S C, S T, P W D, ex serviceman से बिलोंग करते हैं तो आपकी फ़ीस नहीं लगेगी। बस आप मान लो you are और ई डब्ल्यू एस और आपका ओ बी सी की अगर कैटेगरी से बिलोंग करते हो और लड़के हैं तो आपकी फ़ीस लगेगी, that's all. ठीक है, और आपको ये दिया गया है ऑनलाइन फ़ी कब तक पे कर सकते हैं, तो ये सबको पता है, जिस दिन फॉर्म भरना उसी दिन पे कर देना, नाटक नहीं होना चाहिए बाद में। आपको ये बाद में करेक्शन का भी टाइम देंगे पाँच मई से लेकर नौ मई तक, लेकिन ये आप वेट ना करना कि पाँच मई को आए फिर पाँच दिन के हमें टाइम मिले तब हम करेक्शन करें। पहली बार अच्छे से पढ़ के गलती नहीं होनी चाहिए, भर देना, ठीक है, अच्छे से सही से भरना। करेक्शन फी दो सौ रुपये लगेगी अगर जब वो देंगे, और मान लो आपने करेक्शन करते टाइम दो सौ रुपये दोगे तब वो खुलेगा, और अगर मान लो आपने फिर भी गलती कर दी तो पाँच सौ रुपये फिर लगेगा तब आपको, तो क्यों फ़ायदा पापा का पैसा बेकार करना है, एक बार ढंग से पढ़ लो भैया, सात सौ रुपये ना बेकार करो। जो लोग पहली बार भर रहे होंगे फॉर्म उनको मैं बता दूं कि भैया आपको सेंटर अपने रीजन में किसी भी रीजन से भरें, ठीक है। और कई कुछ लोगों को ये डाउट रहता है कि जिस रीजन से भरूंगा उसी रीजन में फॉर्म नौकरी मिलेगी, नहीं, ऐसा नहीं है। आप ये एक चीज़ ध्यान रखना कि किसी भी रीजन से भरेंगे और आपको अपने रीजन के ही सेंटर ऑप्शन में, अब मान लो आप दिल्ली के हैं, आप भर रहे हो सेंट्रल रीजन से, तो ऐसा नहीं दिल्ली ऑप्शन, यहाँ पे देख लो कौन कौन से आपके रीजन के ऑप्शन हैं, ठीक है। सेंट्रल रीजन में बिहार और उत्तर प्रदेश, ऐसा नहीं कि अब जैसे मैं यूपी से बिलोंग करता हूँ, मैं हमेशा एनआर से फॉर्म भरता हूँ क्योंकि मैं दिल्ली में रहूँ, तो ये चीज़ ऐसा नहीं है कि आप उस स्टेट से हैं तो उसी स्टेट से भरेंगे, लेकिन आप अपने नज़दीकी सेंटर देख के उस रीजन से, मतलब आप देख सकते हैं कि जैसे बिहार, उत्तर प्रदेश, सीआर रीजन से आपने भरा होगा तो आपको ये सेंटर ऑप्शन, ठीक है, कहीं से भी भरो कोई दिक्कत नहीं है, सेंटर अपने हिसाब से चूज कर लेना। जो लोगों को Syllabus जानना है, Syllabus की मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है, अगर आपको लगता है, अदरवाइज मैं फ्लो फ्लो में बता दे रहा हूँ कि जो आपका एग्जाम होगा वो दो टीयर में होगा। पहला टीयर आपका होगा जिसके बेसिस पे आपको नौकरी लगेगी, जो ऑनलाइन एग्जाम होगा सीबीटी मोड में, ठीक है, जिसको हम फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी कहेंगे या पीएसटी कह सकते हैं, ठीक है, और ये हवलदार के लिए होगा और एक डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, यानी आप टीयर वन क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद में आपका फिजिकल टेस्ट होगा। अभी तक वो फिजिकल टेस्ट नहीं होता था, वो हवलदार पोस्ट के लिए फिजिकल टेस्ट होगा और एक डिस्क्रिप्टिव पेपर, यानी आपने टीयर वन क्वालिफाई किया, अगर आप इसके लिए हवलदार के लिए क्वालिफाई करेंगे तो आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। मान लो उसमें डिस्क्वालीफाई भी हो जाते हैं तो हवलदार छोड़ के बाकी सारी पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे।
जो मेरिट बनेगी वो केवल पेपर वन पे बनती है, पेपर टू से केवल क्वालिफाइंग इन नेचर होता है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं बात करूं कि पेपर वन कैसा होता है तो पेपर वन में चार चीज़ें पूछी जाती हैं, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स और जीके। पच्चीस पच्चीस नंबर के पच्चीस पच्चीस प्रश्न आते हैं, मतलब एक एक नंबर के पच्चीस प्रश्न, यानी पच्चीस नंबर का एक सेक्शन का आता है। जैसे इंग्लिश पच्चीस नंबर की, पच्चीस नंबर की रीजनिंग, पच्चीस नंबर का मैथ, पच्चीस नंबर का जीके। टोटल नब्बे मिनट आपको दिए जाते हैं। अगर आप डिसेबल्ड हैं तो एक सौ बीस मिनट दिए जाते हैं। आप समझ लो नब्बे मिनट में आपको सौ क्वेश्चन करने होते हैं, इससे ज़्यादा टाइम कहीं नहीं देगी एसएससी का कोई एग्जाम, इससे ज़्यादा टाइम नहीं प्रोवाइड करेगा। तो टाइम भी आपके लिए मोर देन एनफ होता है, अच्छे से पढ़ेंगे तो ज़रूर कर लेंगे। आपको बस चार चीज़ें पढ़नी है, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स और जीके जीएस, ठीक है। दूसरा मैं बता दूं, माइनस मार्किंग होती है, यानी आपका सौ नंबर का पेपर होगा। माइनस मार्किंग वन फोर्थ की होती है, यानी आपको नंबर मिलता है एक, अगर आप गलत आंसर करोगे तो एक चौथाई कट जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़, आपको नब्बे मिनट का टाइम दिया जाता है, सौ क्वेश्चन, यहाँ पे मैं फिर से लिख दे रहा हूँ, सौ क्वेश्चन, सौ नंबर, एक क्वेश्चन का एक नंबर, निगेटिव मार्किंग एक चौथाई की, और आपको नब्बे मिनट का टाइम दिया जाएगा। ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। दूसरी चीज़ ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, यानी कि आपको ऑप्शन चूज करने रहेंगे, पहला ऑप्शन सही है, दूसरा ऑप्शन सही है, तीसरा, चौथा, आपको ऑब्जेक्टिव ऐसे वो रहता है कंप्यूटर में, मार्क कर दोगे ए बी सी डी, यानी ये समझ रहे हो ना ऑब्जेक्टिव वाले, तो ये वाले प्रश्न आएंगे, उसमें लिखना कुछ नहीं रहता। बोलो क्लियर। उसके बाद आपके आंसर की आएगी, आंसर की के बाद आपके मार्क्स आएंगे, मार्क्स के बाद रिजल्ट। अगर आपको आंसर की में किसी प्रश्न पे कोई संदेह है कि आपने सही किया और एसएससी ने उत्तर गलत दिया है, तो सौ रुपये लगा के आप चैलेंज करके आप उस प्रश्न को अगर सही होंगे आप तो आपका वो सौ रुपये ले लिया जाएगा, मतलब लिया तब भी जाएगा, आप गलत हो या सही हो। दूसरी चीज़, आपको आप अगर लगता है कि क्वेश्चन गलत था और आपने सही मतलब सौ रुपये दे के चैलेंज किया, अगर आपका उत्तर सही पाया जाता है तो आपको वो नंबर मिल जाता है, और अगर आपका गलत पाया जाता है तो ऐसा नहीं आपके खिलाफ केस हो जाएगा, कोई केस नहीं होगा, आप आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, आपको लगा आपने चैलेंज कर दिया। देखो भैया, दूसरी चीज़ डिस्क्रिप्टिव में इस बार थोड़ा सा चेंज हुआ है। डिस्क्रिप्टिव में आपको पहले या एस्से लिखना होता था या लेटर लिखना होता था, इस बार शॉर्ट एस्से और एक लेटर इंग्लिश और in any language included in eighth schedule, यानी आपको एस्से और लेटर, यहाँ पे एंड लगा दिया है, यानी एस्से और एक लेटर लिखना है। पच्चीस पच्चीस नंबर के, पच्चीस नंबर का एस्से होगा, पच्चीस नंबर का लेटर होगा, आपका टोटल पचास नंबर का टाइम, मतलब पचास नंबर का पेपर होगा। टीयर टू, जो टीयर वन क्वालिफाई यानी पेपर वन क्वालिफाई करोगे, मेरिट में आ जाओगे तो आप पेपर टू दोगे। पेपर टू तब दोगे जब आप टीयर वन की मेरिट क्वालिफाई करके आओगे। दूसरी चीज़, पहले क्या होता था कि एस्से और लेटर में से कोई एक लिखना होता था, इस बार एस्से भी लिखना है और लेटर भी लिखना है। लाइक जैसे सीजीएल में होता था, सीएचएसएल में, वैसे एमटीएस में हो गया, कुछ अलग नहीं है। एमटीएस अभी तक अलग था, अब उसको भी छोटी नौकरी जो समझ रहे थे उनके लिए जोड़ दिया। कहता पच्चीस नंबर एस्से लिखो, पच्चीस नंबर लेटर, पैंतालीस मिनट का समय दिया जाएगा। अगर आप बिल्कुल फिजिकली फिट हैं, अगर आपको कोई किसी भी तरह की दिक्कत है, साठ मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। ये लिखना होता है, ऐसा नहीं टाइपिंग नहीं होती, इसमें पेन और पेपर मोड में होता है, यानी आपको एक कॉपी दी जाएगी, दो क्वेश्चन आपको उसी में से करना रहेगा, ठीक है। यहाँ पे इसने इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि पेपर टू क्वालिफाइंग नेचर का होगा, यानी इसकी मेरिट आपको सिलेक्शन नहीं करवाएगी, हालांकि पास करना पड़ेगा। बोलो क्लियर है।
पेपर वन के बाद पेपर टू जब आप देंगे तो उसमें आपको रोल नंबर डालना होता है, सिग्नेचर डालना होता है, लेफ्ट थंब इंप्रेशन देना होता है। अगर आप इन चीज़ों में से कुछ भी नहीं करते या आप एस्से या लेटर के बॉडी में अपना पर्सनल कुछ भी लिख देते हैं कि मैं राहुल अपना नाम लिख देता हूँ, मैं अपना इस गांव से हूँ, ऐसा कुछ लिख देते हो पर्सनल आइडेंटिटी, तो ये चीटिंग मान के यूएफएम ले दे दिया जाएगा और आप हो जाओगे फेल। तो ऐसा कुछ नहीं करना होता। Syllabus मैं अभी शेयर कर रहा हूँ, आप ये जाके पूरा देखो, Syllabus आपको पूरा दे दिया गया है, वही C G L C H S L वाला Syllabus है और आप जाके देख लेना, ठीक है। ये सी आ, आपको टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा, वहाँ से देख लेना। फिजिकल टेस्ट जो है वो आपका क्या होता है, वॉकिंग करवाते हैं 1600 मीटर 15 मिनट में और साइकिलिंग करवाते हैं 8 किलोमीटर 30 मिनट में मेल कैंडिडेट से। फीमेल कैंडिडेट से 1 किलोमीटर 20 मिनट में चलवाते हैं और 3 किलोमीटर इन 25 मिनट में दौड़ाते हैं, ठीक है। तो वो साइकिलिंग साइकिल दौड़ाते हैं। तो ये फिजिकल टेस्ट होगा कौन कौन सी पोस्ट के लिए, हवलदार जो पोस्ट है, चाहे वो सीबीआईसी की हो चाहे सीबीएन की, तो ये आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा तभी आप इन पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। ये एक चीज़ अभी लिखा है कि साइकिलिंग जो है वो हवलदार डीजीपीएम और सीबीआईसी में जो आपके हवलदार होंगे उनके लिए नहीं है, ठीक है। डीजीएम में है लेकिन डीजीपीएम में नहीं है, ठीक है। अच्छा, ये कहा गया अगर कोई महिला कैंडिडेट है और वो <clears throat> प्रेग्नेंट पाई जाती है, ठीक है, बारह वीक या उससे ज़्यादा, तो उनको अनफिट कर दिया जाएगा, ठीक है। ये ध्यान से देखना, उनको अनफिट कर दिया जाएगा। Vacancies against temporary unfit candidate will be kept unfulfilled in final result. Such female candidate will be re examined और physically six weeks later after the date of confinement, subject to production of medical certificate of fitness from, यानी कि आप अगर आप, आप प्रेग्नेंट हैं तो आपके लिए अलग से मतलब सीट रिजर्व कर दी जाएगी। तो ऐसा कोशिश करें कि मतलब उस टाइम पर फॉर्म ना भरें, ठीक है। हालांकि अगर आपके साथ ऐसा कोई केस है तो आपके लिए वो री एग्जामिन करवाएंगे, फिजिकल टेस्ट आपका बाद में हो जाएगा, तो टेंशन लेने की तब भी ज़रूरत नहीं। सीबीआईसी और सीबीएन के लिए थोड़ा सा फिजिकल टेस्ट में इन्होंने लिखा, हाइट आपकी एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच होना चाहिए मेल की, चेस्ट आपका छिहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए और पाँच सेंटीमीटर फुलाने के बाद, यानी इक्यासी सेंटीमीटर फुलाने के बाद होना चाहिए। हाइट आपकी इतनी मांगी गई। फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट मांगी गई, वेट इनके लिए मांगा जाता है, ठीक है। लगाना है आपको, वो आपको Aadhaar, voter ID, driving licence, PAN, passport कुछ भी लगा सकते हैं, देख लेना notification. डीवी के टाइम पे डीवी होगा आपको, जब फाइनल मेरिट मतलब आउट हो जाएंगे आप, मतलब final merit out, merit out मतलब सॉरी फाइनल मेरिट में आ जाएंगे, उसके बाद आपका डीवी होता है, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो जो डिटेल्स आपने फिल किए होंगे वो चेक किया जाता है, उस टाइम पे उसकी बात कर लेंगे। देखो पेपर टू के लिए क्वालिफाइंग इन नेचर होता है, लेकिन मिनिमम यूआर को 40% लाना होता है, यानी 50 का 40%, 20 नंबर 50 में नहीं है तो आप फेल माने जाओगे, आपके टीयर वन में कितने भी मार्क्स हो। और ऑल अदर कैटेगरीज को 50 में 35 यानी 17.5 नंबर आपको लाना ही लाना है, तभी आप मानो जाओगे कि टीयर टू पास हुए हो, ठीक है।
बाद में आपका ऐसा प्रश्न है, उससे पहले मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे सीधे सीधे रिजर्वेशन के लिए लिखा गया है कि candidate seeking reservation benefits available for S C S T O B C E W S E S M P W D must ensure that they are entitled to such reservation as per eligibility prescribed in notice. यानी आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। They should also be in possession of certificates in prescribed format. ये नहीं आप बाद में कमेंट करते फिर वो स्टेट का मेरे पास है, इसका है, उसका है, इससे नहीं मतलब है। आपको फॉर्मेट कास्ट का इसमें इन्होंने notification में दे दिया, आप जाके टेलीग्राम पे अभी के अभी आप अपने कास्ट सर्टिफिकेट अभी मैं दिखा भी दूंगा, लेकिन आप जाके डाउनलोड करके वो देख लेना। उसी फॉर्मेट में अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं तो नहीं मानेंगे। ये बाद में ना रोना कि मेरे पास वो नहीं है, उसी फॉर्मेट में बनवा लो। अभी आपके पास तीस अप्रैल तक का टाइम है, ठीक है। फोटो के लिए सीधे लिख दिया है कि miniature blurred ineligible photograph signature will be rejected. अभी ये आपका कोई साइन है तो ये रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। आपको फोटो मान लो फोटो देनी है, फोटो में आप यहाँ यहाँ देख रहे हो, ये आपकी फोटो है, ये आपकी जीभ इधर निकली है, तो ये फोटो नहीं मानी जाएगी, फोटो मैं दिखा दूंगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे देखो, फोटो आइडेंटिटी कार्ड जो आप लेके जाओगे उसमें डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, ठीक है। जो भी आप फोटो आइडेंटिटी कार्ड या आधार जो भी पूछे वो देना जिसमें फोटो हो आपकी। देखो ये वाला फिजिकल लिमिटेशन के लिए है, अगर आपको एग्जाम मतलब अगर आपके पास यहाँ पे लिखा है सर्टिफिकेट रिगार्डिंग फिजिकल लिमिटेशन अगर आपको है तो आपका इस फॉर्मेट में होना चाहिए सर्टिफिकेट, ठीक है। ये सीएमओ या सिविल सर्जन है, इनका साइन सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। दूसरा वो अगर स्क्राइब आपको चाहिए, यानी स्क्राइब मतलब आपके लिए कोई एग्जाम देने जाए, आप साथ साथ जाओगे, आप उसको बताते हो वही वही ऑप्शन टिक करता है, तो उसके लिए इस तरह से आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, ठीक है। तीसरी चीज़, ऑनलाइन एप्लीकेशन, आप पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे फिर ऑनलाइन एप्लीकेशन भरेंगे। दूसरी चीज़, आप वहाँ पे जाएंगे एसएससी की साइट पे, S S C dot M T S मतलब S S C dot N I C dot in पे, वहाँ पे आप एप्लीकेशन सेक्शन पे जाएंगे तो आप वहाँ पे एम टी एस ऑप्शन पा जाएंगे, उस पर क्लिक करके फॉर्म भर सकते हैं। पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन के बाद आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगी, पासवर्ड मिल जाएगा, वो रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डाल के आप फॉर्म फिल करेंगे, ठीक है। ध्यान रखना, कुछ लोग भरते समय गलती क्या कर देते हैं, अपना नाम, पापा का नाम, मम्मी का नाम, date of birth, matriculation exam details should be filled exactly as recorded in matriculation. यानी टेंथ की मार्कशीट आपके लिए समझ लो नौकरी दिलवाएगी, अगर उसके इतर कुछ भी लिखा तो समझ लो आपका गलत है, ठीक है। आप कोशिश करना कि उस मतलब एक भी परसेंट एरर ना हो, ढंग से पढ़ पढ़ के भरना, और मतलब ऐसे नहीं कि ऐसे बहुत जल्दबाजी में आपने कुछ भी भर दिया, ठीक है। तो ध्यान से टेंथ की मार्कशीट पर जो डिटेल्स हैं वही, मम्मी का नाम जिस फॉर्मेट में जिस तरह से कैपिटल स्मॉल और सॉरी कैपिटल स्मॉल का क्या ही केस होगा, स्पेस कहाँ पे है, स्पेस कहाँ पे नहीं, स्पेलिंग क्या है, वो ये नहीं आप कुछ भी भर रहे हो, टेंथ मार्कशीट में जो है वही भरना है। देखो आप खोलोगे तो आपको साइट ऐसे कुछ दिखेगी, ये देख सकते हो साइट इन्होंने दे भी दिया है, आप कहाँ की साइट, ये फिर यूटी और इसकी प्रेफरेंस कैसे देंगे, ठीक है। स्टेट और यूटी की प्रेफरेंस यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। वहाँ पे आप इस नोटिस को प्रेफरेंस भरने के लिए ध्यान रखना, अगर मान लो कोई स्टेट का आपने नोटिस मतलब प्रेफरेंस नहीं भरा और उस स्टेट की कट ऑफ दस चली गई, आपके बारह नंबर है, आप इस स्टेट के लिए कभी सिलेक्ट नहीं होंगे, प्रेफरेंस में वो होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया है, किस स्टेट में आप नौकरी करना चाहते हैं, तो जिस स्टेट में जो आपके आसपास हो या जहां भी आप करना चाहते हैं उस आधार पे भरेंगे, ठीक है। इस स्टेट, इस स्टेट सारे भर देना, ऐसा नहीं कि पता चले बीस स्टेट छोड़े और फिर कट ऑफ कई स्टेट की पार कर रहे हो, वो आपने प्रेफरेंस में नहीं भरा। अच्छा, यहाँ पे हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी पूछेगा। मान लो आपने बीए करा है, बीएससी करा है, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, पीएचडी है, तो वो भर देना, भर सकते हो जिसकी मार्कशीट अभी आपके पास हो। सिग्नेचर के लिए इन्होंने दिया है कि सिग्नेचर भी जेपीजी, जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए, 10 से 20 केबी के बीच में होना चाहिए, और आपकी जो इमेज साइज है वो 4 सेंटीमीटर बाई 2 सेंटीमीटर की होनी चाहिए सिग्नेचर की। अब उल्टी सीधी साइन में वो कर देते हो, फिर कहते हो कि मेरा, अब मान लो इतनी बड़ी फोटो लगा दो, तिकोनी फोटो लगा दो सिग्नेचर की, इसमें बहुत अच्छा सा साइन करके, वो बोल रहे हैं कि भैया आपको आयताकार फोटो इस तरह के यहाँ पर साइन करके भेजना। अब यहाँ पर कोने में साइन कर देते हो, फिर बाद में कहते हो कि साइन ही नहीं सही है। फोटो कैसे लगानी है देख लो, यहाँ पे फोटो इस तरह से लगानी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कुछ भी आड़ी टेढ़ी उसको एडिट करके देखो टोपी लगा के आधी photo, blurred photo, inverted photo, goggles के साथ फोटो, स्पेक्टेकल्स के साथ फोटो, बहुत छोटी फोटो, उल्टी फोटो, ये सब फोटो नहीं लगानी, बहुत स्टाइलिश ना बनना वरना हो जाओगे फेल, ठीक है। दूसरा, एज रिलैक्सेशन अगर आपको चाहिए तो इस फॉर्मेट में आपके पास वो होना चाहिए, आप जाके देख। ये है एस सी एस टी का फॉर्मेट, देख लो यहाँ पे ऐसे लिखा होगा एस सी एस टी का फॉर्मेट जो वो उसका होगा डॉक्यूमेंट का, आपका जो सर्टिफिकेट होना चाहिए इस फॉर्मेट में होना चाहिए, जाके देख लेना वो notification, फिर से कह रहा हूँ डाउनलोड करो जाके। अच्छा, सीजीएल और सीएचएसएल में भी दो लैंग्वेज में शायद ऑप्शन रहता है, हिंदी या अंग्रेजी में। यहाँ पे आपके पास सारे देखो पेपर टू किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं वो देख सकते हैं, आपको ये कोड सारे दे दिए गए हैं। उर्दू में तेईस जो ऑफिशियल लैंग्वेज है उसी में दे सकते हैं, कोई एक लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, वो कोड डाल देना, यहाँ पे आपको दिया गया, ठीक है। बाकी notification में आगे टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, जुरिस्डिक्शन सीबीआईसी के लिए दिया है कि कहाँ कहाँ पे क्या क्या है, ठीक है, ये देख लेना। और ये, ये कोड देख लो, आपने मान लो एमटीएस के लिए भरा कहीं पे कोड, आपको अगर इस स्टेट हिमाचल प्रदेश तो चौदह, ये कोड नीचे दिया गया है, notification पढ़ लेना तब भरना भैया, ठीक है, notification हाथ में रख के तब भरना, ये देख सकते हो। अब हम अगर बात करें वैकेंसीज़ की अलग अलग जोन में, सीबीआईसी और सीबीएन में, तो आप यहाँ पे देख सकते हो सीजीएसटी में किस बेंगलोर में कहाँ पे वैकेंसी है, सीजीएसटी में वडोदरा में कितनी वैकेंसी है, ठीक है, ये सारी चीज़ें जीएसटी में वैकेंसीज अलग अलग जगह पे हैं, सीबीआईसी में, ठीक है, सीसीए टाइप, ये सारी चीज़ें अलग अलग जोन में आप देख सकते हैं कहाँ पे कितनी वैकेंसीज है, ठीक है। छत्तीस सौ तीन टोटल वैकेंसीज है, पंद्रह सौ इक्यावन यू आर की हैं, चार सौ सत्तर शायद ये ई डब्ल्यू एस होगा, नहीं एस सी है, फिर एस टी है, फिर ओ बी सी है, फिर ई डब्ल्यू एस है, टोटल आप देख सकते हैं छत्तीस सौ तीन टोटल वैकेंसीज, ठीक है। टोटल ये नहीं, ये तीन सौ तिरपन, ये सब हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है, यानी ये कैटेगरी की, मान लो ये कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है वो जनरल से, तो जनरल में ये वैकेंसीज इंक्लूडेड है, ठीक है। तो छत्तीस सौ तीन टोटल वैकेंसीज। तो भैया एमटीएस से रिलेटेड ये थी डिटेल्ड वीडियो। अगर आपको किसी पर्टिकुलर वीडियो को देखना है तो मतलब कोई पर्सनल नॉलेज चाहिए, अभी भी कुछ बचा है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन बचा हुआ है, तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, I will try to reply. और बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाय बाय, टेक केयर। बाकी।